दोस्तों टीवी इंडस्ट्री के जुन अभीनेत्रियों ने वर्तमान में दर्शोकों की दिलों में एक खूब जगह बनाई है उनमें एक नाम अभीनेत्री आईशा सिंग का भी है जो की गुम है किसी के प्यार में सही के करदार में नज़त आती है जुसमें इनका अंदाज लोगों को बेहत पसंदाता है तो वही इनोंने अपने रियोल लाइफ अंदाज से भी लोगों को काफी दिवाना बनाया है लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं जहां आईशा सिंग ने अपनी आक्टिंग और खूबसूरती से लोगों को अपना मुरीद किया है और उनकी काफी हुई करना जब करना चाहते है तो हरशत चोपड़ा अभी नेता हरशत चोपड़ा भी आईशा सिंग से शाधी करने की तमना रखते और बात करें इसकी वजह के बारे में तो बता दें इसकी वजह है इनकी एक बार आईशा सिंग से मुलाकात हो चुकी है जहाँ पहली मुलाकात में इन दोनों के बीच में काफी एचिछी Ponding हो गई और इसी वज़ों से उन्हें लगता है कि ये दोनों एक दूसरे के लिए काफी पॉफेक्ट है इसलिए इनका इनसे शादी करने का सपना है नमबर तीन जैएन इमाम लिस्ट में नमबर तीन पर नाम आता है अभिनेता जैन एमाम का जो कि हमेशो ही अपने हैंसम लोग और अपनी परस्फोंस से हर किसी को दवाना करते हैं पर आपको बता दे जोयान इमाम तो आईशा सिंग के दिवाने हो चुके है जी हाँ जिसकी वजह से ये उनसे शादी तक करना चाहते हैं और बात कर इसकी वजह की तो बता दे आईशा सिंग जोयान इमाम की काफी इच्छी दोस्त है जो कि इन्हें काफी अच्छे से समझती ह और हमेश्वा ही इनकी काफी केर भी करती है और इसलिए यह अब उने इतना जादा पसंद करने लगे है कि उनसे शादी रचाना चाहते है अईशा सिंग से शादी करने की तमन्न रखने वालों में आकरी नाम आता है अभी नीता सिंबा नाकपाल का जुनकी एक ही इंडस्ट्री में रहने की चलते कई बार मुलाकात हो रखी है जहां से मबानागपाल बताते है कि आईशा पर्दे पर जितनी जादा खूबसूरत नजर आती है रियल लाइफ में वो उससे भी जादा खूबसूरत लगती है जब इनोंने पहली बार आईशा को देखा था उनसे अपनी नजरे नहीं हटा पाए और यही वज़ा है कि आज ए उनकी खूबसूरती के इस कदर दिवाने हैं कि उनसे शादी तक करना चाहते है तो दोस्तों आप इन में से किस अभी नेता की साथ आईशा को शादी करते देखना चाहते हैं आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताए साथ ही टीवी इंडास्ट्री से जुड़ी ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले